हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT KI BAZAAR पर। ESAF small finance bank ipo का आज day2 ओवर होता हुआ देखने को मिला है। day2 के क्या सिनॉप्सिस रहते हुए देखने को मिले, क्या दोस्तों ग्रे मार्केट रहती हुई देखने को मिली और एक्चुअली में आपका final decision क्या होना चाहिए इस ipo के अंदर, सब पर बात करेंगे। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बता दूं, चार सौ तिरसठ करोड़ का ये इशू है, जिसमें से कुछ पोर्शन जो है ओएफएस का है एंड कुछ पोर्शन यहाँ पर फ्रेश इशुएंस का है। ओवरऑल मैक्सिमम पोर्शन जो है फ्रेश इशुएंस का रहता हुआ देखने को मिला है। एंड बता दूं, सात तारीख को क्लोजिंग है इस ipo की। सत्तावन से साठ का प्राइस बैंड है, ढाई सौ शेयर का लॉट है, अप्रॉक्सीमेटली पंद्रह हज़ार के आसपास का जो निवेश होगा इसमें रिटेल के अंदर। एंड रही बात अलॉटमेंट स्टेटस की, तो कल शाम पाँच बजे से पहले पहले आपको अपना कट ऑफ जो है उसको सिलेक्ट करना है, अगर आपने अभी तक भी नहीं किया है। अलॉटमेंट दस तारीख को आ जाएगा, लिस्टिंग इस ipo की सोलह तारीख को होती हुई देखने को मिलेगी। तो ये पूरा टेंटेटिव है इस ipo का। एंड रही बात आज के सब्सक्रिप्शन की, तो ओवरऑल यहाँ पर आप देख सकते हैं एनआईआई पोर्शन ने आज काफ़ी अच्छा सब्सक्रिप्शन दिया है। कल यहाँ पर 2.58 टाइम्स भरा था, लेकिन आज लगभग 21.25 टाइम्स का सब्सक्रिप्शन आता हुआ देखने को मिला है, which is definitely good. And total मिला के अगर अपन बात करेंगे तो रिटेल पोर्शन ने भी अच्छा खासा पोर्शन भर दिया है, 8.34 टाइम्स ऑलरेडी ये पोर्शन भर दिया है। कुल मिलाकर 9 गुना ये आज day2 के अंदर भरता हुआ देखने को मिला है। एंड रिटेल चांसेस की अगर बात करेंगे तो ऑलमोस्ट हर आठ निवेशकों में से किसी एक निवेशक को करंटली ipo मिलता हुआ देखने को मिलेगा, which is not actual figure. कल एक्चुअल फिगर्स आते हुए देखने को मिल जाएंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अलॉटमेंट चांसेस का वीडियो जो है वो कल ठीक पाँच बजे आता हुआ देखने को मिल जाएगा आपको। एंड रही बात ग्रे मार्केट की, तो आज ग्रे मार्केट में फॉल देखने को मिला है इस ipo की। सबसे पहली वेबसाइट है चित्तौड़गढ़ डॉट कॉम की, यहाँ पर सत्रह रुपये पर ग्रे मार्केट चल रही है। सेकंड वेबसाइट है अपने पास, अ, चाणक्य डॉट कॉम की, यहाँ पर बीस रुपये ग्रे मार्केट है। थर्ड वेबसाइट है अपने पास दोस्तों ipo सेंट्रल की, यहाँ पर भी बीस रुपये ग्रे मार्केट है। तो ओवरऑल लगभग 28% के आसपास का करंट, 28 से 30% के आसपास का करंट ग्रे मार्केट रहता हुआ देखने को मिल रहा है। एंड रिकमेंडेशन यही होगी कि लिस्टिंग गेन डेफिनेटली इसमें होता हुआ देखने को मिलेगा, तो उस हिसाब से आप जरूर इस ipo में apply करके चल सकते हैं। अगर आपने अभी तक भी apply नहीं किया है तो डेफिनेटली आप apply करके चल सकते हैं। बाकी आपके financial advisor और आपका final decision होगा। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thanks for this video.